नमस्कार साथियों, UPSC करंट अफेयर्स प्रोग्राम में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम दीपांश है। आइए जानते हैं इस वक्त की अपडेट। सरसों की नई गैर जीएम किस्म। साथियों, हाल ही में दिल्ली विश्वविद्यालय के centre for genetic manipulation of crop plants और भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के वैज्ञानिकों ने कम तीखी और अधिक उपयोगी सरसों विकसित की है, जो कीट और रोग प्रतिरोधी है। यह नई किस्म गैर जीएम और ट्रांसजीन मुक्त होने के साथ साथ क्रिस्पर या कैज नाइन जीन संपादन पर आधारित है। आपको बता दें कि सरसों के बीजों में ग्लूकोसाइनोलेट्स का उच्च स्तर होता है, जो सरसों के तेल और भोजन की विशिष्ट तीक्ष्णता में योगदान देता है। दोस्तों, ग्लूकोसाइनोलेट्स सल्फर और नाइट्रोजन युक्त यौगिकों का एक समूह है। ग्लूकोसाइनोलेट्स उन उपभोक्ताओं के बीच जो कम तीव्रता और गंध वाला खाना पसंद करते हैं, उनके तेल की स्वीकार्यता को सीमित करते हैं। साथ ही यह यौगिक मुर्गी और सुअरों के लिए रेपसीड भोजन को अरुचिकर बनाते हैं, जबकि मवेशियों और भैंसों को देने के लिए इसे चारा, घास और पानी के साथ मिलाना पड़ता है। उच्च ग्लूकोसाइनोलेट्स को पशुओं में गंडमाला और आंतरिक अंगों में असामान्यताएं पैदा करने के लिए भी जाना जाता है। गौरतलब है कि भारत में उगाई जाने वाली सामान्य सरसों के सूखे बीजों में 120 से 130 भाग प्रति मिलियन ग्लूकोसाइनोलेट्स होते हैं। ग्लूकोसाइनोलेट सामग्री को सूखे बीज के वजन के समान स्तर तक कम करके वैज्ञानिकों ने सरसों की इस नई फसल को तैयार किया है। अभी तक कम ग्लूकोसाइनोलेट वाली सरसों की खेती बड़े पैमाने पर संभव नहीं थी, क्योंकि ये कीटों और बीमारियों के प्रति अधिक संवेदनशील होती हैं। आप सबको ज्ञात होना चाहिए कि भारत का सबसे महत्वपूर्ण घरेलू तिलहन रेपसीड सरसों है। देश के वनस्पति तेलों के उत्पादन में इसकी हिस्सेदारी बयालीस दशमलव छह प्रतिशत और भोजन में तीस दशमलव तीन प्रतिशत है।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.